हलो गाइस तो आप देख रहे हैं सल्मान खान वाला ब्रास लेट और यह जो चैन है कितनी मौटी है इसको पिटाई करने के लिए इतनी ही बड़ी मसीन के जरूत हो गई और और बी बहुत सारी चैन है जो मैं दिखाना चाहता हूँ यह जितनी भी चैन है ना 对 मतलो प्रेस को कि है यह हैम रेंग कि उती है वह आज मैं आपको दिखाऊँ का हाँ में कैसे कांच करेंग का मैं आपको उससे पहले मैं कुछ ठाता हम यह पereब मसीन के लिए तो सबस्क्राब ड़िना चलpas शुरू चलिए आपको दिखाते है हैं मिल क्या होती है चलिए दोस्तों देखिए यह होती है हैं मिलिगंस जब यह तो आपको अच्छे से दिखा दूँ करेंचर को देख्व के यह होती हैं मिल पहले देख लीजिए यह होती है hammering hammering basically पहले जो होती थी वेरिंग वाली आती थी अभी oil pressured hammering है यह इसका wheel है bearing वाली में पीछे होता था यह side में है कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर एक automatic लगाए जाता है और यह इसका है dab oil pressured dab इसके pressure बढ़ाते है pressure बोल सकते है इधर weld चलता है motor होता है इसके अंदर और यह है universal block तो यह कैसे काम करता है थोड़ा चला के दिखाए हम दिखाते हैं आपको कैसे काम करता है और मेरे सहयोगी है इस बीडियो में क्याना मैसर आपका यह बिकास गुपता जी है बाई एक बार सकल दिखाओ रोतक बारोते जानते होंगे निको दारिवाल साथ तो यह गुपता जी है और यह देखिए कैसे काम करें चली यह दिखाईए दिखाओ तो इसको घुमाने से ऐसे काम करती है इसके अंदर कुछ भी चैन बगएरा कुछ भी हम डालते हैं यहां पर यहां पर ठीक है तो यहां से जब निकलती है तो पिट के निकलती है मोटे से मोटा ब्रासलेट आप इससे पीट सकते हैं मोटे से मोटी चेन भी आप इससे ये वाली सारी बारे इग मोटी सारी चेन आप इससे पीट सकते हैं और ये जो हैमरेंग है भाई बहुत बजनी होती है 10 टन की है 7 टन की आती है 5 टन की आती है कि यह हैम रेंग है डेट भीसी साफसे हुता है रेट तो थोड़ा जाद ही होता है चीज अच्छी यार मस्त चीज है तो ठीक है तो जिसकी भाई को हैंप्रिंग मसीन की जरू तो नीचे नंबर दिया है प्लीज कॉल करें हैंप्रिंग आपको मिल जाएगी और इसको चलाना बहुत इजी है अभी यहां लायट का फिने फंक्शन कनेक्शन नहीं हुआ है लायट हो जाने के बाद आपको चला के भी दिखाएंगे इसको चलाना भी बहुत इजी है तो थेंक यू एमरिंग के बारे में कोई भी कुष्चन हो तो आप जरू बताएं कमेंट में अभायट